Hello student, question number two exercise 1.1 class nine number system chapter का नेम है। इसका सेकंड मेथड हमें देखना था। हमने फ़र्स्ट मेथड तो इससे प्रीवियस वीडियो में देखा था, इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बना के आप कैसे फाइंड कर सकते हैं रेशनल नंबर। अब हम यहाँ मीन मेथड से देख रहे हैं। मीन मेथड माध्य विधि थोड़ी बड़ी होती है, तो देखिए इससे जो आंसर आएगा वो डिफरेंट आएगा आपके इस मेथड से जो हमने किया था उससे। तो क्योंकि हमने की पॉइंट आपको इसलिए ही बताया था मैंने कि भाई देयर आर इनफाइनाइट नंबर, भाई इनफाइनाइट नंबर हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि उनका डिनोमिनेटर आपका जो इस मेथड से आया था वही आए। तो यहाँ पे आंसर आपके डिफरेंट आएँगे, वो भी रेशनल नंबर है इनके बीच के। तो ये मत सोचिएगा कि भाई किसी ने मीन मेथड से कर दिया सर मेरा आंसर अलग आया, और किसी ने इक्विवेलेंट रेशनल नंबर से किया कि सर मेरा आंसर अलग आया, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बस आपका मेथड सही होना चाहिए। अब देखिए आपको पता है मीन माध्य क्या होता है, भाई centre value between the two. अब जितनी भी वैल्यूज़ है उनकी सेंटर वैल्यू। अब यहाँ पे हमारे पास दो दो रेशनल नंबर ही गिवन है, तो यहाँ पे दो रेशनल नंबर की सेंटर वैल्यू क्या होगा, उनके बीच का रेशनल नंबर। तो आपको पता है मीन का फॉर्मूला होता है sum of number upon total number, संख्याओं का योग अपॉन कुल संख्याएँ। तो यहाँ पे दो ही संख्याएँ अभी तक आपके पास, तो थ्री प्लस फोर इनका सम किया, टोटल कितनी है वन टू, तो टू से डिवाइड किया। फर्स्ट रेशनल नंबर आपके पास आ चुका है सेवन बाई टू। अब आपको क्या करना है, आप ऑलरेडी इसका पेयर अप करके इसका मीन निकाल के रेशनल नंबर निकाल चुके हैं, तो अब आपको नया पेयर बनाना है, नए दो नंबर का मीन निकालना है। तो हम दोनों इन दोनों का निकाल लेते हैं पहले। तो देखिए थ्री को हम, क्योंकि ये पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखा है तो इसको भी पी बाई क्यू की फॉर्म में लिखेंगे three upon one, three upon one plus seven by two. ये तो हो गया sum of number upon total number, संख्याओं का योग बटा कुल संख्याएँ। अब देखिए आपको लघुत्तम लेना, एलसीएम लेना आना चाहिए। देखिए दो नंबर्स हैं आपके जिनका कॉमन फैक्टर, मतलब जो सिर्फ वन की टेबल से ही डिवाइड जा रहे हैं, ऐसे दो नंबर का एलसीएम क्या होता है, उनका मल्टीप्लाई ही होता है। या फिर आप वैदिक मैथ्स अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दोनों डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो उनका प्रोडक्ट कर दीजिए और क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर के लिए, थ्री टू जा सेवन वन जा, वैसे भी कर सकते हैं। या फिर एलसीएम देख लीजिए, वन और टू का एलसीएम लघुत्तम कितना होता है टू, क्योंकि इन दोनों का ये सिर्फ वन से ही डिवाइड जा रहे हैं तो इन दोनों का मल्टीप्लाई ही इनका एलसीएम होगा। तो वन की टेबल में टू कितने टाइम्स आता है, टू टाइम्स, तो इसके न्यूमरेटर को टू से इंटू कर दिया। टू की टेबल में टू कितने टाइम्स आता है, वन टाइम आता है, तो इसके न्यूमरेटर को वन से इंटू कर दिया। तो अब देखिए आपके पास आ गया थ्री टू जा सिक्स प्लस सेवन वन जा seven by two by two, thirteen by two upon two. अब आपको क्या करना है, इस टू का रेसिप्रोकल व्युत्क्रम करना है। आपको पता है जब डिवाइड को आपको हटाना होता है तो आप रेसिप्रोकल कर सकते हैं। जैसे आप डिवाइड रेसिप्रोकल करेंगे तो ये डिवाइड का साइन चेंज हो जाएगा इन टू में, और जो न्यूमरेटर था वो चेंज हो जाएगा, यानी इसका डिनोमिनेटर कितना है अभी? वन, तो टू अपॉन वन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? वन अपॉन टू में। फिर आप इंटू करेंगे फ्रैक्शन को, कैसे मल्टीप्लाई करते हैं भिन्न को, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से, अंश को अंश से, हर को हर से, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। थर्टीन वन जा थर्टीन, टू टू जा फोर। एक और आपके पास रेशनल नंबर आ गया। अब आपके पास टू रेशनल नंबर आ चुके हैं, फोर और निकालने हैं अब आपको। अब आप देखिए आपने अभी तक थ्री फोर का पेयर बनाया तो ये आया, फिर आपने थ्री और सेवन बाई टू का बनाया तो इन दोनों के बीच का आया। अब आप क्या करिए, इन दोनों का एक बार कर लीजिए रेशनल। देखिए सेम प्रोसीजर है, sum of number upon total number, LCM लिया, सॉल्व किया, ये थर्ड रेशनल नंबर आ गया। किन दोनों के बीच का है ये? इन दोनों के बीच में आया है तो, लेकिन थ्री बाई फोर के बीच का ही, लेकिन निकाला इन दोनों का एवरेज है तो इन दोनों के बीच में लिखेंगे, ठीक है। फिर फोर्थ रेशनल नंबर, चौथा परिमेय संख्या आपको ज्ञात करनी है। अब एक नया पेयर ले लीजिए, तो हम दोनों इन दोनों नंबर का पेयर ले रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे एलसीएम लिया, इसे सॉल्व किया आपने तो आपके पास कितना आया? ट्वेंटी फाइव बाई एट। ये किसके बीच का एवरेज है? इन दोनों के, तो इन दोनों के बीच में लिख दिया। अब आपके टोटल फोर रेशनल नंबर हो चुके हैं। बस आपको एलसीएम लेना आना चाहिए, या फिर वैदिक मैथ्स अगर आपने कभी पढ़ी है, अगर आप राजस्थान बोर्ड में पढ़ के आए हैं लास्ट ईयर तो आपने वैदिक मैथ्स डेफिनेटली पढ़ी होगी। बट अगर आप शुरू से ही एनसीईआरटी में पढ़ रहे हैं तो आपने वैदिक मैथ्स नहीं पढ़ी तो आपको एलसीएम लेना आना चाहिए। दोनों चीज़ जो आपकी है एलसीएम लेना या वैदिक मैथ्स में जो आपको मेथड बताया जाते हैं वो सेम ही चीज़ है, बट नाम ही अलग अलग है क्योंकि वैदिक मैथ्स हमारे इंडियन जो मैथमेटिशियन थे, ये कहा जाता है कि उन लोगों ने लिखे थे पहले से मेथड, तो उनके नाम से पढ़ाया जाता है। फिफ्थ रेशनल नंबर देखिए, अब अब आप किसके बीच का रेशनल नंबर निकाल रहे हैं? अब हम निकाल रहे हैं फिफ्टीन बाय फोर और ये फोर के बीच में। आपको नए नए रेशनल नंबर का पेयर बनाना है बस। आप किसी भी रेशनल नंबर का पेयर बना सकते हैं जो आपने नए फाइंड करें। तो देखिए यहाँ पे फिर एलसीएम लिया, अब आपके पास एक और रेशनल नंबर आ गया। लास्ट में मैं इन दोनों का बना लेता हूँ, तो इन दोनों के बीच में लिखेंगे हम इसको। तो देखिए आपके पास total one two three four five six, six rational number आ चुके हैं। तो ये था मीन मेथड। ये थोड़ा टफ रहता है तो स्टूडेंट कहते हैं कि नहीं सर इस मेथड से नहीं करिए, आप हमें इस मेथड से ही बताइए। बस इस मेथड में एक ही चीज़ समझने वाली होती है सेकंड मेथड में, बहुत इजी मेथड होता है ये इक्विवेलेंट रेशनल नंबर बना के कि भाई जितने रेशनल नंबर आपको निकालना है ना, बस उससे बड़ी नंबर से इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करना होता है जो गिवन रेशनल नंबर है उसको। Thank you students.